नमस्कार, मैं हूं अजय यादव और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। वेल दोस्तों, आज का ये बेहद खास प्रोग्राम मैं आप सभी के बीच लेकर हाजिर हूं, जहां आज मैं आपसे बात करने वाला हूं फिल्म dhadak के बारे में। साथ ही आज मैं बात करूंगा आप सभी से जाह्नवी कपूर के बारे में, जो कि फिल्म में मेन लीड हैं और इस फिल्म से डेब्यू कर रही हैं। ट्रेलर लॉन्च हुआ है हाल ही में इस फिल्म का, और जहां पर पूरी स्टार कास्ट के साथ साथ जाह्नवी कपूर का पूरा परिवार यानी कि श्रीदेवी का पूरा परिवार मौजूद रहा है। श्रीदेवी तो अब हमारे बीच नहीं रही, लेकिन जिस तरह से उनकी बेटी की यहाँ पर आंखें नम दिखाई दी हैं और साफ-साफ उन्होंने ये बोला है कि कैसे वो श्रीदेवी को मिस करती हैं। आज आप देखने वाले हैं कि कैसे श्रीदेवी की मेमोरीज के बारे में जाह्नवी ने बात की, कैसे जाह्नवी ने सेट के बारे में बात की, जाह्नवी ने किसिंग सीन्स के बारे में बात की। इसके अलावा जाह्नवी के अलावा बात की करण जौहर ने नेपोटिज्म को लेकर, तो वहीं जाह्नवी कपूर ने लव को लेकर बात की, प्यार को लेकर बात की और क्या बातें की हैं। डाली नजर हमारे इस वीडियो पर और जाने खुद जाह्नवी से ही।
ना, क्योंकि वो काफ़ी अहम किरदार साबित हो सकता था।
जी।
किस तरीके से उन्हें लिया गया, ज़रा बताएं।
जी, अ, मैं उनके साथ हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया में काम कर चुका हूँ। अ, बहुत बेहतरीन एक्टर हैं और मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ। इन जनरली उनके साथ शूट करके भी बहुत मज़ा आता है। तो जब, अ, मैं उन जिस कैरेक्टर को वो प्ले कर रहे हैं उन्हें ढूंढ रहा था, मेरे पास एक ही चॉइस थी। मैं सीधा उनके पास गया स्क्रिप्ट लेके और उन्होंने बिना स्क्रिप्ट पढ़े बोला, शशांक तेरे साथ तेरी फिल्म में मैं करूँगा ही करूँगा। बहुत मज़ा आया उनके साथ फिर से काम करके। और मैं ज़्यादा अभी और रिवील नहीं करूँगा वो क्या करते हैं फिल्म में, क्या, अ, उनका, अ, रोल है और डिटेल्स हैं, पर मुझे लगता है कि जब लोग ये फिल्म देखेंगे उन्हें उनके किरदार से फिर से बहुत प्यार होगा और उनकी अभि-, उनके अभिनय से भी।
हाँ शशांक, मेरा सवाल आपसे यही, हाँ, ये इधर, हाँ।
हाँ जी,
हाय हाय हाय, हाँ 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 जी।
हाँ जी,
अ, अगर हम सैराट की बात छोड़ भी दें तो मंसूर खान जी ने बनाई थी कयामत से कयामत और, अम, संजय लीला भंसाली की, अ, रामलीला, तो इन, इन सबों ने अलग-अलग बैकड्रॉप लिया।
हाँ जी, जी,
एक गुजरात का था, एक राजस्थान का था, अ, जो सैराट खुद महाराष्ट्र का है, आपने हरियाणवी लिया है, ह-, हरियाणा का लिया।
जी, जी। नहीं जी, मैंने, अ, मेवाड़ी लिया है उदयपुर का।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ।
हाँ जी।
अगर, अगर आपने राजस्थान का भी लिया है तो उस किस तरह से आपने, अम, जो लोकल थिंग्स हैं उनको उसमें डालने की कोशिश की है और किस तरह से ये कुछ अलग है सैराट से?
जी, अ, मैं, अ, खुद राजस्थानी हूँ, मैं मारवाड़ी हूँ, तो मुझे थोड़ा बहुत उस रीजन के बारे में, अ, थोड़ी बहुत जानकारी है। मैं वहाँ पर जा चुका हूँ, ट्रैवल कर चुका हूँ, रह चुका हूँ और मेरे सब रिलेटिव्स वहाँ के हैं। तो इमिडिएटली जब मैंने सैराट पिक्चर देखी थी और जब मैंने सोचा था कि मैं इसे अडेप्ट करूँगा, वो रीजन ऑलरेडी मेरे दिमाग में आ गया था। मैं वहाँ के कॉन्फ्लिक्ट से वाकिफ़ हूँ, वहाँ पर, अ, कैसे लोग, बिहेव करते हैं, उनका, उनकी बोलचाल क्या है, उससे वाकिफ़ हूँ। तो वो एक नेचुरल डिसीजन था मेरे लिए। और क्या अलग है मैं क्या बोलूँ, आप लोग देखिएगा फिर आप लोग बताइएगा क्या अलग है। हमारी तरफ से हमने बहुत कोशिश की है to be true to the story, ज़बरदस्ती कुछ अलग करने की कोशिश नहीं की है कि हमें कुछ अलग बनाना है। वो ऑलरेडी इतनी ग्रेट फिल्म है कि उसे अडेप्ट करना, अ, के लिए you have to be sensitive when you do it. तो आप लोग बताइएगा आपको क्या अलग लगा। हमने हमारी तरफ से ऑनेस्टली जो हमें फ्लो ऑफ, uh, स्टोरी या जो कहानी की स्टोरी लगी वैसे हमने उसी हिसाब से ये पिक्चर बनाई है।
जाह्नवी, जाह्नवी जब फिल्म का मुहूर्त हुआ था राजस्थान में तो श्री मैम भी वहाँ पे थे, आप किस तरीके से याद करते हैं? और आज का काफ़ी अहम दिन है, पापा भी आए हैं, फैमिली भी आई है, how you gonna dedicate this?
Um, I definitely miss her today.
Yeah, we'll keep it to that.
हाँ, नमस्कार, मैं रेखा खान, या- आप सबको आपके लेफ्ट साइड में आप सबको मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगी।
We'll move on. हाँ जी।
ट्रेलर बहुत अच्छा है, बहुत सारी शुभकामनाएँ। जाह्नवी, आपसे ही सवाल है, हम लोग ये बहुत जानना चाहते हैं कि कौन सी श्री जी की टिप्स हैं या एडवाइस हैं जो आप अपने करियर में आगे ले जाएंगी, क्योंकि आप अब जो कहते हैं ना कि वो झलक जो है वो बहुत खूबसूरत है और बहुत अच्छा लग रहा है ट्रेलर, लेकिन इस चीज़ को आप कैसे आगे देखेंगी, क्या टिप्स आप उनके याद रखेंगी अपने एक्टिंग करियर में?
Um, firstly, thank you. Um, the biggest and I think the most helpful tip that she's given me is to work, to work hard and to feel every emotion, and I think that I've tried to do that. So yeah.
And Ishaan और जाह्नवी, एक और सवाल है, धड़क जो है वो कहते हैं ना कि दिल, दिमाग और जान, ये सारे कुछ कुर्बान कर देने वाली एक प्रेम कहानी है। आप दोनों यंग हैं, हैपनिंग हैं, आप लोग प्यार को किस तरह से देखते हैं? क्या आप लोग मर मिटने वाले प्यार पे यकीन करते हैं?
बहुत भारी सवाल पूछा आपने।
<laughs> नहीं, कैरेक्टर ही ऐसा है, हम सबको पता है कि सैराट किस तरह की फिल्म है, कैसे वो लोग प्यार में कितने हद तक जा सकते हैं। आप लोग दोनों यंग हैं तो ये सवाल आप लोगों से तो बनता ही है।
ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, मेरी उम्र में भी लोग मर मिट सकते हैं।
मैं भी
<laughs> तो ये जाह्नवी,
सिर्फ, सिर्फ जवान लोगों पर का हक नहीं है प्यार पे।
बिल्कुल मेरा भी हक है, आपका भी है।
हाँ, तो इसीलिए तो आप क्या मर मिटेंगी प्यार पे?
बिल्कुल, मैं मर मिट चुकी हूँ, मतलब हम दिल दे चुके हैं।
चुकी हैं आप, चलिए। अच्छा,
<laughs> जी, तो जाह्नवी और ईशान, मैं आपसे जानना चाहूँगी, आप लोग प्यार को किस तरह से देखते हैं?
बहुत
लव, आइडिया ऑफ लव या लव, क्या डेफिनेशन है?
बहुत या लव इज फ्रेंडशिप.
लव इज फ्रेंडशिप बोल दो। हाँ,
प्यार दोस्ती है।
हाँ, प्यार दोस्ती है।
प्यार दोस्ती।
नहीं नहीं, ये तो आप लोगों ने इतनी सीरियस, उसको बहुत बहुत हल्का सा कर दिया। धड़क, जिस तरह की धड़क का मूड है।
अरे अरे माहौल ही कुछ ऐसा है मैम।
<laughs> ईशान, आप बताइए।
अच्छा, बेइंतहा इश्क के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, ये था उनका सवाल।
देखिए, अ, प्यार और मोहब्बत पे तो हमारी ज़िंदगी कुर्बान है। अ, हम जो कुछ भी हैं is because of the love of our parents and, and our friends and our peers and so, um, I think love is everything.
जी करण, आपसे एक सवाल है। बहुत सारे नए टैलेंट्स को आप इंडस्ट्री में लाए हैं, लेकिन जब इस तरह के जो स्टार सन्स हैं या नए टैलेंट आते हैं, उस वक्त आपको सबसे ज़्यादा किस चीज़ का ख्याल रखना पड़ता है? सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ आपके लिए अहम होती है?
कि वो अपने नाम के आगे जा सके और अपनी खुद की पहचान बना सके।
जी।
यही हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और यही उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आजकल नाम के बारे में इतना कुछ चर्चा हो रहा है, सब नाम के पीछे पड़े हैं, ये भूल जाते हैं कि नाम के पीछे भी मेहनत है, दिल है, लगन है, जोश है, जुनून है। उन सबको मद्देनज़र रख के सबको फिर डिसाइड और तय करना पड़ता है कि आसान नहीं होता कैमरा के सामने को फेस करना, ऑडियंसेस को फेस करना, यहाँ ऐसी मीडिया को फेस करना मुश्किल काम होता है। ये बच्चे हैं और हमेशा हम कोई टैग डाल देते हैं, कुछ वर्ड यूज़ करते हैं, जैसे आज के सीज़न का वर्ड या दो साल चला है ये शब्द, <laughs> अम, वो शब्द मैं का इस्तेमाल भी नहीं करूँगा क्योंकि, क्योंकि मैं फिर बढ़ावा दे रहा हूँ उसी कॉन्सेप्ट को। बस यही कहना चाहूँगा कि लोग, कि लोग यहाँ उस शब्द की वजह से नहीं है, अपनी मेहनत की वजह से हैं। तो
करण, अ, करण और पूरी टीम, मतलब, अ, इस फिल्म को हम लोग बहुत अच्छे से कई बार हम लोगों ने देखा है, सुना है, खूब पढ़ा है इस बारे में। इधर या, या this side.
इस वाले को।
या।
हाँ, हाँ।
तो इस फिल्म को हमने खूब देखा है, सुना है, पढ़ा है, खूब चर्चा हुई है, लेकिन उसके बाद भी जब इस फिल्म का ट्रेलर हम देख रहे थे तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। और जब झिंगाट गाना बस, बजता है तो सचमुच दिल धड़कने लगता है, धड़क धड़क।
ओह!
<laughs> और इस आपके इस ट्रेलर की तारीफ इसलिए भी बार बार और मुझे लगता है हर किसी को करनी चाहिए, एक बार हो गई तो नहीं, क्योंकि आपका जो नर्वसनेस है, जो आपकी पहली फिल्म है, वो ख़त्म हो जाए जो नर्वस है आपके अंदर, क्योंकि बहुत खूबसूरत ट्रेलर है।
वाह वाह,
और पहली बार, अ, जब, अ, जाह्नवी से हम लोग मिले थे कभी, तो एक मैगजीन का लॉन्च था, तब वो हिंदी नहीं बोल पा रही थी, लेकिन आज जब वो राजस्थानी बोल रही थी तब लग रहा था कि बहुत काम किया है उन्होंने भाषा पे।
आपके मुंह में घी शक्कर ऐसे कॉम्प्लीमेंट्स देते रहिए।
<laughs> तो मैं चाहूँगा कि आप राजस्थानी भाषा में अपनी फिल्म के बारे में कुछ बताएं, ताकि वो हमारे लिए भी हम दिखा सके लोगों को कि वो सच में भी बोलती है, फिल्म के लिए भी नहीं कहा उन्होंने।
क्या बोलूँ which dialogue should I say?
एक लाइन है तो बोल दो, पूरी चर्चा करने की जरूरत नहीं है यहाँ।
मने मेवाड़ी आवे है।
<laughs> Thank you.
Uh, hi Janhvi, Ishaan. This is Vaishali Chandra here.
Yeah. Hi Vaishali.
Uh, my question is if you could share with us the first day of shoot, your debut film, Janhvi, what, how was the first day? And later about the kissing scene as well. <laughs>
Um, the first day was a lot of fun. I think that, um, we weren't that nervous because Shashank had already, you know, established a very safe environment for us. We were already feeling like a family, but, um, so it was just fun. I was just really excited to be in front of the camera. I remember I didn't sleep all night.
Yeah.
And then, yeah.
Neither did I, and um, I, it was just generally a very euphoric uh, environment because we uh, began with uh, Yaad Lagla, and uh, he was playing the song on sound soundtrack as we were shooting. So um, uh, after having done a scene, we started shooting that, and I remember asking Shashank multiple times that uh, I, is it okay? Are we getting what we is what we wanted? Because we were having so much fun <laughs> that I forgot we were <laughs> working. We were just improvising, and well, not that improvised. Sorry, the director was, was sorry. Yeah.
How many retakes? Shashank, if you could tell us.
About what? Uh, the first scene?
Yes.
I actually uh, said okay at the very first shot, and then everyone panicked and said, "अरे एक और तो ले लो safety के लिए." So I think the first one was like we're ready to go. We've rehearsed the film a lot. We worked very hard on it. So I don't think so. हम में से कोई इतना nervous था. तो हम- मैंने तो पहले ही बोला ओके मूविंग ऑन because जैसे करण ने कहा मेरे को लगा कि मेरे को टाइम पे पिक्चर खत्म करनी है <laughs> पर uh, नहीं I think ज़्यादा टेक्स नहीं लिए किसी ने भी and it went off really well. It's very fond memories of day one.
We have last two questions, ladies and gentlemen.
Hello Karan Johar ji आरती सक्सेना यहाँ यहाँ यहाँ।
हाँ जी।
जी नहीं।
जी नहीं, अब तक तो हमारी मुलाकात नहीं।
करण
अभी होगी जब हमारी फिल्म तैयार होगी तो we'll make sure that all the two teams meet and see the film together.
Karan Johar ji Aarti Saxena hello.